नमस्कार, मैं हूं हेमेंद्र सिंह। अब समय हो चला है आज की 10 बड़ी खबरों का, जिनमें आज हम बात करेंगे राहुल गांधी की। उन्होंने ऐसा कौन सा बयान दे दिया जिसको लेकर संसद से लेकर सड़क तक बवाल मचा हुआ है। हम जानेंगे पूर्वोत्तर में कैब को लेकर क्या घटनाएं घटी। हम इस पर भी बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने सबरीमाला मंदिर पर सुनवाई के दौरान क्या आदेश दिया। साथ ही हम ये भी जानेंगे कि निर्भया केस के चारों दोषियों की फांसी पर आज क्या हुआ। संसद पर हमले की बरसी के साथ ही अन्य बड़ी खबरों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। संसद सत्र के अंतिम दिन दोनों सदनों में जमकर हंगामा हुआ, जिसके बाद लोकसभा और राज्यसभा की कार्रवाई अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दी गई। इस हमले का कारण बने कांग्रेस नेता राहुल गांधी। झारखंड में चुनाव प्रचार के दौरान कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के बयान को भाजपा ने विवादित बताया। राहुल गांधी ने बढ़ती महिला अपराधों को लेकर यह बयान दिया था। संसद में विरोध का मोर्चा केंद्रीय मंत्री smriti irani ने संभाला। उन्होंने राहुल गांधी से माफी की मांग की। वहीं राहुल गांधी ने माफी मांगने से साफ इनकार किया। उनका कहना है कि पूर्वोत्तर जल रहा है, ये ध्यान हटाने के लिए आरोप लगाया गया है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वीडियो ट्वीट करके उन्होंने पलटवार किया। राहुल ने कहा कि मुद्दा ये है कि पीएम मोदी और अमित शाह ने पूरे पूर्वोत्तर को जलाया है। इस मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए नरेंद्र मोदी और भाजपा मुझे निशाना बना रहे हैं। मैं आपको याद दिला दूं कि नरेंद्र मोदी जी ने कुछ साल पहले दिल्ली के बारे में ऐसा ही बयान दिया था। नागरिकता संशोधन बिल को लेकर पूर्वोत्तर भारत में स्थिति गंभीर है। असम के अलावा दूसरे राज्यों के शहरों में भी बंद और कर्फ्यू के हालात हैं। असम के गुवाहाटी और डिब्रूगढ़ में हालात तनावपूर्ण बने हुए हैं। स्थिति को संभालने के लिए सेना के 25 कॉलम तैनात किए गए हैं। यहां पर केंद्रीय सुरक्षा बलों की कंपनियां पहले ही तैनात हैं। स्थानीय प्रशासन की अपील पर भारतीय सेना के कॉलम इनकी सहायता के लिए तैनात किया गया है। सेना के एक कॉलम में कुल 70 जवान होते हैं। असम और त्रिपुरा में सेना के अलावा असम राइफल्स के जवानों को भी तैनात किया गया है। गुवाहाटी में शुक्रवार सुबह कर्फ्यू में ढील दी गई, जिसके बाद लोग हड़बड़ी में ज़रूरी सामान इकट्ठा करने के लिए दुकानों और बाजारों की तरफ निकले। बाद में प्रशासन ने कर्फ्यू में ढील दिए जाने से इनकार किया। असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने सख्त रुख अपनाया है। उन्होंने चेतावनी दी है कि हिंसा और आगजनी में शामिल लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि लोकतांत्रिक प्रक्रिया में तोड़फोड़ के लिए कोई जगह नहीं है। सोनोवाल ने यह भी कहा कि राज्य के मूल निवासियों के अधिकारों की रक्षा के लिए ये कृत संकल्प है। वहीं दूसरी ओर नागरिकता कानून के विरोध का असर भारत जापान शिखर वार्ता पर पड़ रहा है। गुवाहाटी में होने वाली पीएम मोदी और शिंजो आबे की बैठक टाल दी गई है। नागरिकता संशोधन विधेयक का विपक्षी पार्टियां लगातार विरोध कर रही हैं। साथ ही पूर्वोत्तर भारत में भी इसको लेकर विरोध प्रदर्शन जारी है। कांग्रेस ने इस विधेयक को असंवैधानिक करार दिया है। वहीं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्रियों ने बिल को लागू करने से इनकार किया है। इस तरह अब तक 6 राज्यों के सीएम इसे अपने राज्य में नहीं लागू करने की बात कह चुके हैं। kamalnath ने कहा कि नागरिकता संशोधन विधेयक को लेकर कांग्रेस पार्टी के रुख पर कायम हूं। महाराष्ट्र सरकार के मंत्री और कांग्रेस नेता बाला साहेब thorat ने भी कैब को खारिज किया। इससे पहले पश्चिम बंगाल, पंजाब और केरल इसे राज्य में लागू न करने का ऐलान कर चुके हैं। इस तरह से अब ये कानून देश के इन 6 राज्यों में नहीं लागू होगा। बंगाल की सीएम mamta banerjee शुरुआत से ही इस बिल के विरोध में है, किसी भी हाल में इसे लागू नहीं करने की बात कह चुकी हैं। पंजाब के सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह और केरल के सीएम पिनराई विजयन भी इस पर अपना विरोध जता चुके हैं। निर्भया केस के चारों दोषियों को फांसी की सजा की हलचल के बीच पटियाला हाउस कोर्ट में बहस हुई। इसमें दोषियों की पेशी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई। निर्भया के दोषियों को जल्द फांसी की मांग वाली यह याचिका निर्भया की मां ने दायर की है। इसी याचिका पर सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में एक दोषी की रिव्यू पिटीशन लंबित है, उस पर फैसले का इंतजार करिए, उसके बाद ही फैसला दिया जा सकता है। सुनवाई के बाद कोर्ट ने कहा कि इस मामले की अगली सुनवाई 18 दिसंबर को दोपहर 2 बजे होगी। सुनवाई के बाद निर्भया की मां ने कहा कि हम लोग 7 साल से फांसी का इंतजार कर रहे हैं, न्याय लेकर रहेंगे, जहां भी जाना पड़ेगा जाएंगे, अब पीछे नहीं हटेंगे। निर्भया की मां व उसके पिता दोनों ने कहा कि 18 दिसंबर को निर्भया के दोषियों का डेथ वारंट जारी होगा। केरल के सबरीमाला मंदिर में महिलाओं को प्रवेश और पूजा के अधिकार को लेकर न्यायिक लड़ाई जारी है। इस मामले में दायर याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। चीफ जस्टिस ने कहा कि पुनर्विचार याचिकाओं को 7 जजों की संविधान पीठ के पास भेजा गया है। कोर्ट ने याचिकाकर्ता फातिमा से कहा कि आपकी याचिका पर अभी हम कोई आदेश नहीं दे सकते। चीफ जस्टिस ने कहा कि साल 2018 का सुप्रीम कोर्ट का आदेश अंतिम आदेश नहीं है। उन्होंने कहा कि मामला अभी भी 7 जजों की संविधान पीठ के पास लंबित है। चीफ जस्टिस ने कहा कि कुछ विषय देश में ऐसे भी होते हैं जो बहुत विस्फोटक होते हैं। सबरीमाला का विषय उन्हीं में से एक है। उन्होंने कहा कि आज आदेश जारी करना सही नहीं है। आज संसद पर हमले की बरसी है। 2001 में आतंकियों ने देश के लोकतंत्र पर हमला करने का कायराना प्रयास किया था। 18वीं बरसी पर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, सोनिया गांधी समेत विभिन्न दलों के नेताओं ने शहीदों को श्रद्धांजलि दी। राष्ट्रपति कोविंद ने कहा कि कृतज्ञ देश शहीदों की बहादुरी और उनके साहस को नमन करता है, जिन्होंने 2001 में संसद भवन की आतंकवादियों से रक्षा करते हुए अपने प्राणों की आहुति दे दी थी। हम आतंकवाद के हर रूप को खत्म करने और उसे हराने के लिए दृढ़ संकल्पित हैं। बता दें कि 18 साल पहले आज ही के दिन लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद के आतंकवादियों ने गोलीबारी की थी, जिसके बाद सुरक्षा बलों ने आतंकवादियों को ढेर कर दिया था। mid डे मील को योगी सरकार निजी हाथों में देने जा रही है। इसके लिए ग्लोबल टेंडर जारी किया जाएगा। इसकी जानकारी बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री सतीश द्विवेदी ने दी। उन्होंने कहा कि सरकार परिषदीय स्कूलों में मिड डे मील की व्यवस्था निजी हाथों में सौंपने जा रही है। साथ ही द्विवेदी ने कहा कि सरकार स्कूलों के पाठ्यक्रम में नैतिक शिक्षा और आपदा प्रबंधन को भी शामिल करने जा रही है। ये बातें उन्होंने लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में आयोजित स्कूल समिट में कही।
उन्होंने दावा किया कि जल्द ही बेसिक शिक्षा विभाग देश का पहला पेपरलेस विभाग बन जाएगा। विभाग में सभी काम वेबसाइट व मोबाइल ऐप के माध्यम से ऑनलाइन किए जाएंगे। केंद्र सरकार ने निष्ठा मॉड्यूल को अपनाकर प्रदेश में 5.75 लाख परिषदीय शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। ये देश का सबसे बड़ा प्रशिक्षण कार्यक्रम है। बेसिक शिक्षा मंत्री ने कारपोरेट घरानों और निजी संस्थाओं से सहयोग मांगा है। उन्होंने कहा कि सरकार चाहती है कि यूपी के स्कूलों में टाट पट्टी इतिहास बन जाए। आंध्र प्रदेश की कैबिनेट ने दिशा बिल 2019 को स्वीकृति दे दी है। अब महिलाओं के खिलाफ मामलों का निपटारा 21 दिन में कर दिया जाएगा। साथ ही ये कानून दोषियों के लिए फांसी को अनिवार्य बनाता है। इस विधेयक को विधानसभा के मौजूदा सत्र में पेश किया जाएगा। ये कानून आंध्र प्रदेश अपराध कानून में एक संशोधन होगा, जिसे आंध्र प्रदेश दिशा कानून नाम दिया गया है। पड़ोस के तेलंगाना में हाल ही में हुए डॉक्टर के साथ वारदात की याद में ये कानून लाया जा रहा है। इसके अलावा एक अन्य मसौदा कानून को भी मंजूरी दी गई है। इसके जरिए महिलाओं और बच्चों के खिलाफ अत्याचार के मामलों में मुकदमा चलाने के लिए विशेष अदालतों के गठन का मार्ग प्रशस्त करेगा। इस कानून के तहत सभी 13 जिलों में विशेष अदालतें गठित की जाएंगी। पॉक्सो कानून के तहत मिलने वाली सजा के साथ ही 10 साल से लेकर उम्र कैद तक की सजा का प्रावधान किया गया है। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने बड़ी जानकारी दी है। गोयल ने कहा कि रेलवे में 3 लाख से अधिक पद खाली पड़े हैं। इसमें से 2,94,000 रिक्त पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचनाएं जारी की गई हैं। गोयल ने बताया कि 7 रोजगार अधिसूचनाएं जारी की गई हैं। 4 रोजगार अधिसूचनाओं के लिए भर्ती प्रक्रिया पूरी की जा रही है। उन्होंने बताया कि जोनों और मंडलों में 90,890 व्यक्तियों ने कार्यभार ग्रहण कर लिया है। साथ ही रेल मंत्री ने बताया कि 1.5 करोड़ से अधिक लोगों ने मुफ्त वाईफाई सेवाओं में लॉगिन किया है। उन्होंने बताया कि भारतीय रेल में 6,471 स्टेशनों पर वाईफाई सेवाएं मुहैया कराने का प्रस्ताव है। गोयल ने बताया कि मार्च 2020 तक 5,816 स्टेशनों में और मार्च 2021 तक शेष 655 स्टेशनों पर वाईफाई सुविधा मुहैया कराने का लक्ष्य रखा गया है। उत्तराखंड के धनौल्टी सहित अन्य ऊंचाई वाले स्थानों में मौसम का पहला हिमपात हुआ, जिससे पर्यटकों के साथ साथ व्यवसायियों के भी चेहरे खिल उठे, जिसके बाद सैलानियों सहित व्यापारियों के चेहरे खिल गए हैं। केदारनाथ, बद्रीनाथ समेत कई जगहों पर पिछले 2 दिनों से भारी बर्फबारी जारी है। इससे पूरा प्रदेश शीतलहर की चपेट में है। उत्तराखंड सरकार ने एहतियाती कदम उठाते हुए स्कूल बंद रखे हैं। पहाड़ों में हुई बर्फबारी का असर मैदानी इलाकों में भी दिखाई दे रहा है। उत्तर भारत में ठंड बढ़ गई है। कई जगहों पर बारिश के साथ ओले भी गिरे, जिसके बाद किसानों के चेहरे मायूस हो गए। दिल्ली एनसीआर सहित कई राज्यों में हुई तेज बारिश और हवाओं से मौसम का मिजाज बदल गया है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 4-5 दिनों तक ऐसा ही मौसम बना रह सकता है। वहीं जम्मू कश्मीर में बारिश और बर्फबारी के कारण पारे में गिरावट आई है। पंजाब में बारिश के कारण किसानों को सलाह दी गई है कि वो अगले 2 दिन गेहूं की फसल को पानी ना दें, फसलों पर कीटनाशक दवाओं का छिड़काव भी ना करें। बड़ी खबर में बस इतना ही। देखते रहिए Janpravad. नमस्कार।